दोस्तों आप सब के बहुत सारे कोश्शन्स आ रहे थे मेरे पास बहुत समच्चों ने मुझे मेल करा बहुत समच्चों ने कमेंट में लिखा किसा डे में पढ़ू या नाइट कोश्शन यह बिल्कुल सही है आपका लेकिन इसका अंसर जो है वो डेफर करता है क्योंकि सब के लिए गियान सा सूट नहीं करता कि आप डेब में पढ़िए या फिर सब के लिए ये भी सूट नहीं करता कि आप n Naight में पढ़िए तो आच के इस वीडियो में मैं डेख के benefits बिताओंगा और नाइट में होने वाले benefits बिताओं稍गा नुक्सान किसे क्या होता है ये तो यार हर जीज की कुछ सही तो कुछ गलाद तो होगा है तो वो समय पे छोड़ते हैं उसकी वीडोस में बाद में बताऊंगा पर दोनों के अपने benefits तो हैं पर ये बात आताल नहीं सकते तो आज के इस वीडो में इशिविशा नहीं बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं कि morning में पढ़ने के क्या-क्या benefits है तो सबसे पहला benefit ये आता है कि concentration and more energetical ये बात बिल्कुल सही है कि जब आप सुमय उड़ते हैं तो आप बिल्कुल fresh होते हैं आपके माइन में लास्ट रिका नाइट में क्या था दिन पर क्या हुआ था इस सारी चीजें clear हो चुकी होती है और आप बिल्कुल fresh महसुस करने हैं तो जब आप सुमय पढ़ेंगे तो आपका concentration और energy power ये ज़ादा रहता है और दोस्त एक personal advice है कि चाहे किसी भी time पढ़ लो अगर मन ना हो तो भाई कोई एनर्जी नहीं होती लेकिन ये बात right है कि सुमय पढ़ने से energy और concentration जाता रहता है और दोस्तों second number पे हैं कि अमेरिका के एक university के मताबिक natural light में study करना as compared to bulb के सामने आइस के लिए जादा better होता है तो ये जरूरी नहीं कि हर एक के लिए possible है बट अगर आप day में बढ़ते हैं तो ये benefit आपके साथ है उसके बाद है अगर आप group study करना चाहते हैं तो मेरी खुद के study और जितने भी teachers या students उनसे मैंने पूछा है तो नहीं कहा है कि day में group study करना जादा better होता है as compared to night क्योंकि problem क्या है group study की group study में आप चपचाप रहके नहीं पढ़ सकते वहाँ बोलना पढ़ता है दूसरे से पूछना पढ़ता है तेरा हो गया क्या नहीं भाई मेरा इतना रह गया है यह कुशन तो नहीं कैसे कर लिया ऐसी चीजे as compared to night day में आप जादा बोल पाते हैं क्योंकि night में आपको silent रहना पढ़े as usual अगर आप 11 बजे 12 बजे आपको पढ़ रहे हैं तो उसले में आप इतना loudly या फिर इस तरीके से बात नहीं हो पाती इस वज़े से गुर्प स्टेडी रहे हैं वह जादा बैट होती है और नेक्स्ट है कि अगर आप सुबह उठके बढ़ते हैं तो यह आपकी health के लिए बहुत effective रहता है यह बात reality है यह इस कंपेर टू नाइट सुबह उठके पढ़ना क्योंकि सुबह उठने के बाद आप बहुत सी चीज़ें कर सकते हैं अगर आप सुबह जल्दी उठ पाते हैं तो आप सुचेंगे कि चले आप सुबह से लर्न करने की थी वहाँ ऐसी exercise ऐसी meditation करके उसी एक घंडे में आप दो चाप्टर पढ़ने की capacity बना सकते हैं अब बात करते हैं दोस्तों नाइट में study की नाइट study करना एक student के लिए जरूरत बन गया है या फिर habitual हो गया आप दोनों कह सकते हैं रिजन इस डैट अगर आप competitive के students हैं तो होता क्या है situation में आपकी classes होती है इवनिंग तद फिर आपको उसके रिगार्डिंग homework करना है कि इतने सारे आपने सुबह से लेकि अलगला coachings कवर करी है उन सब का revision करना बहुत जरूरी है तो यह सारी कहीं कुछ चीजे हैं जो एक routine सा बन गया है है वीच्वल हम नहीं थे लेकिन उस चीज़ में ढलना पड़ा क्योंकि हमारा coaching centers या फिर हमारा स्कूल का timing कुछ इस टाइब का था तो नाइट में study करने के भी अपने अलग benefits हैं यहां पर आपको सबसे पहली कि साइलेंस बहुत मिलता है एस कंपेर टो मॉर्निंग नाइट में आपको साइलेंस जादा रहता है दूसरी बात कि यहां पर आप अपने करियर के रिगार्डिंग अपने सब्जक्ट के रिगार्डिंग बहुत कुछ नया सोच सकते हैं लंडर में हूँ एक रिसर्च के मत नहीं कहीं आपकी बिजनस परफेशन स्टडी इन सब में गुरूध दिलाता है अब यह बात किती सही है नहीं आप इसे यूज करके देख सट का रूटीन आपके स्कूल का रूटीन आपके कोचिंग सेंटर का रूटीन अगर उस टाइप का है तो आपको ढले में टाइम न होना चाहते हैं बट हो नहीं रहा तो मेरा आपसे एक ही कहना है कि दस दिन का एक टाइम टेबल बनाई है एवरी डे अगर आप सुम्हें नाइन ओक्लॉक उठते हैं तो एट थर्टी का अलारण लगाए और वह अलारण ठोड़ा दूर हो क्यों नहीं उठेंगे अगले दि इस टाइबस अपना शेडियूल बनाई है हमेशा एक टाइम टेबल के अकॉर्डिंग तो जरूर रखें स्टड़ी को चैब किसी भी लेवल पे हो विदाउट टाइम टेबल कोई सूट इने करता यहां तक की टाइम टेबल ऐसा होना चाहिए कि जो कुश्चिन में स्टार् जी त्यकिसापको पता रहता है कि कौन से कुछ नप कितने मिनट में कर पाते हैं स्टाटिंग में दिकते हैं यार यार बार बार टाइम कौन लिखे बाइक लेकिन ये ज़रूरी है यह कहीं ने कहीं आपकी किपैसिटी इफिसेंसी इन सब चीजों को इंग्रीज करता है इसके मेरे अंदर ये quality है जिससे मैं बाकी सबसे जाद अच्छे से कर पाता हूं और बहुत जल्दी समझ पाता हूं। तो सुरुवात में मैंने कुछ एकाद benefits बदा हैं आपको morning में study और night में study का ये अपना ही काकड़ा है बढ़ आप अपने गोड़ेगे।